हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ करोंदे के अचार की रेसिपी, जो बिल्कुल सिंपल है और बहुत ही टेस्टी करोंदे का अचार ये बनता है। इसकी सब्जी भी बनती है, उसकी वीडियो मैंने आपको पहले अपने चैनल पे दे रखी है, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और आज की इस वीडियो में हम अचार बनाएँगे जो बहुत ही बढ़िया है, खट्टा चटपटा, बहुत ही बढ़िया। इस रेसिपी को आप एंड तक देखिएगा ताकि आप भी इस तरह का ये बिना ख़राब होने वाला अचार जल्दी से बना करके तैयार कर सकें। इसके लिए सबसे पहले आपको लेने हैं ये करोंदे। मैंने इसे अच्छे से वॉश करके कपड़ों से पोंछ लिया है। मैंने यहाँ पर ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम के करीब करोंदे लिए हैं। क्वांटिटी आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, उसी के हिसाब से आप मसालों के मेजरमेंट को भी कम ज़्यादा कर लीजिएगा। अब आपको इसे कट कर लेना है। कट करने के लिए आपको इसे इस तरह से लंबे स्लाइस में कट करना है, एक ही कट लगाना है और इसके जो बीज हैं वो आपको निकाल देने हैं। थोड़े मोटे बीज हैं तो आप निकाल दीजिएगा। अगर आपके छोटे-छोटे बीज हैं, एकदम कच्चे करोंदे हैं, तो आप इसे निकालना स्किप भी कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं एकदम फ्रेश करोंदे हैं, पेड़ से तोड़े हुए हैं। हमारे यहाँ ये पेड़ पे लगते हैं तो मैंने पेड़ से तोड़े हुए हैं। आपको मार्केट में भी इजीली मिल जाएँगे ये करोंदे। ये जो कच्चे फ्रेश करोंदे हैं ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बहुत हेल्दी रहते हैं हमारी बॉडी के लिए, पेट को साफ़ कर देते हैं। पेट के लिए बहुत ही रामबाण इलाज है ये। अगर आपको किसी भी तरह की पेट की प्रॉब्लम है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, खा सकते हैं। इसको कच्चा खा लीजिए, एक से दो करोंदे एक बार खा लीजिए तो आपकी सारी पेट की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। बहुत ही बढ़िया है और टेस्ट भी अच्छा होता है इनका। तो आप देख पा रहे हैं सभी करोंदे मैंने इस तरह से कट कर लिए हैं और इनके जो बीज हैं वो मैंने निकाल दिए हैं। इस तरह से कट करने के बाद अब आपको इसे एक घंटे के लिए पंखे की हवा में रख देना है। आप चाहें तो इसे हल्की धूप भी दिखा सकते हैं दस से पंद्रह मिनट के लिए, ज़्यादा इसको धूप नहीं दिखानी है। तो जब तक करोंदे रेडी होते हैं तब तक हम अचार के लिए मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं। इसके लिए आपको एक पैन लेना है, इसमें हम ऐड करेंगे कुछ साबुत मसाले। इस तरह से साबुत मसालों को रोस्ट करने से मसालों का टेस्ट अच्छा होता है और अचार काफ़ी लंबे समय तक चलता है, ख़राब नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पर ऐड किया है दो चम्मच सौंफ। अचार के लिए मोटी वाली सौंफ आती है वो मैंने यहाँ पर ऐड की है। एक चम्मच मेथी दाना, साबुत मेथी दाना जो होता है वो हम ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच जीरा, पाँच से छः साबुत काली मिर्चें, जो काली मिर्च होती है दाने होते हैं वो मैंने ऐड किए हैं। वन फोर्थ टेबल स्पून मैं यहाँ पर अजवाइन ऐड कर लूँगी। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद रहती है। दो लौंग ऐड कर लेंगे और इन मसालों को हम बिल्कुल लो फ्लेम पर इस तरह से लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। इनकी हमें नमी दूर करनी है, इसलिए आपको इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, बस तीस से चालीस सेकंड के लिए ही भूनेंगे, वो भी बिल्कुल लो फ्लेम पर और इस तरह से चलाते हुए। आप चाहें तो भूनने के बजाय आप इसे हल्की धूप दिखा सकते हैं, जिससे क्या होगा इन मसालों की नमी दूर हो जाएगी और इन्हें भूनने की ज़रूरत भी नहीं होगी। तो कुछ देर तक भून लेने के बाद ये जो मसाले हैं वो अच्छे से भून गए हैं। आप देख पा रहे हैं मैंने इनको कलर चेंज नहीं होने दिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसी गरम पैन में हम ऐड करेंगे दो चम्मच पीली राई, आप इसे पीली सरसों भी बोल सकते हैं, और आधा चम्मच मैं यहाँ पर काली जो मोटी वाली सरसों होती है वो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। गैस की फ्लेम को ऑफ करने के बाद ऐड किया है। गरम पैन में ही आपको इन मसालों के साथ राई को अच्छे से भून लेना है। सरसों को भून लेने के बाद इन सभी मसालों को आपको एक प्लेट में निकाल देना है, ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। और इसी गरम पैन में हम ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को आपको ऑन करके बिल्कुल लो कर लेना है। मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आठ से नौ साबुत सूखी लाल मिर्चें। आप चाहें तो पिसी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आएगा, जिससे आपका तीखा चटपटा अचार बनेगा। आपको इसे कुछ देर भुनने के बाद इसमें ऐड करना है नमक। नमक में भी हल्की सी सील होती है, हल्की सी नमी होती है, इसलिए हम इसको नमक को भी भून रहे हैं। गैस के फ्लेम को नमक को ऐड करने से पहले आपको ऑफ कर देना है। गरम पैन में हम नमक को इस तरह से भून लेते हैं हल्का सा, जिससे इसकी नमी जो है वो बिल्कुल दूर हो जाए। और कुछ देर भुनने के बाद, गरम पैन में भुनने के बाद नमक और मिर्चों को भी हम जो मसाले हमने ठंडे होने के लिए साइड में रखे थे उसमें ही ऐड कर लेते हैं। इन मसालों को हम मिक्सर में पीसेंगे। इसके लिए आपको इन्हें हल्का ठंडा कर लेना है। इसके लिए आपको इसे साइड रख देना है। अब हम अचार बनाने के लिए जो तेल यूज़ होगा उस तेल को तैयार कर लेते हैं। इसके लिए आपको पैन में लगभग सौ एम एल के करीब ऑयल ऐड कर लेना है। आप चाहें थोड़ा कम ऑयल भी डाल सकते हैं। ऑयल को आपको अच्छे से भाप निकलने तक गर्म करना है, जिससे ऑयल में बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहेगा। मैंने यहाँ पर कच्ची घनी सरसों का तेल यूज़ किया है, जो हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है। आप चाहें तो इस तेल को कच्चा भी डाल सकते हैं अचार में, लेकिन आप अगर कच्चा ऑयल डालेंगे तो आपको इस अचार को धूप में रखना होगा लगभग सात से आठ दिन के लिए, जिससे ये अचार रेडी होगा। अगर आप धूप में नहीं रखना चाहते हैं या फिर आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप हर रोज़ इसे धूप दिखाएं, तो आप इस तरह से इस तेल को गर्म करके ऐड कर लें, जिससे आपको इसे ज़्यादा धूप दिखाने की ज़रूरत नहीं है। बस एक से दो दिन धूप दिखानी होगी, जिससे आपका अचार रेडी हो जाएगा। जो हमने मसाले ठंडे होने के लिए रखे थे भून करके, उन मसालों को आपको मिक्सर जार में ऐड कर लेना है और दरदरा पीस करके तैयार कर लेना है। एकदम बारीक भी नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा ही पीसना है, जिससे मसाले थोड़े मोटे-मोटे रहेंगे तो अच्छा टेस्ट देंगे। तो ये देखिए हमने कुछ इस तरह से मसालों को पीस करके तैयार कर लिया है। एकदम दरदरा पीसा है, बारीक नहीं पीसा है। तो इसे हम साइड रख देते हैं। दूसरी तरफ जो हमने करुंदे हवा में रखे थे सूखने के लिए, वो एकदम अच्छे तरीके से सूख गए हैं। इनमें बिल्कुल भी नमी नहीं रही है। मैंने इसे पंखे की हवा में रखा है एक घंटे के लिए। ये बिल्कुल रेडी है। अब आपको लेना है एक कांच का बाउल। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, बस वो एकदम क्लीन होना चाहिए और एकदम बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, सूखा होना चाहिए। आप चाहें तो बर्तन को धो करके धूप दिखा दीजिए, जिससे इनमें बिल्कुल भी जम्स नहीं रहेंगे। आप जो भी बर्तन यूज़ करें अचार बनाने के लिए वो एकदम साफ़ सुथरे ही होने चाहिए। इस बाउल में आपको ऐड कर लेने हैं करोंदे जो आपने सुखा करके रखे हुए हैं। साथ ही ऐड कर लेंगे जो मसाला आपने पीस करके तैयार किया है मिक्सर में, वो आपको ऐड कर लेना है। पिसे हुए मसाले डालने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच कलौंजी, एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। साथ ही वन फोर्थ टेबल स्पून मैं यहाँ पर हींग ऐड कर रही हूँ। हींग का अचार में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो बस हमने सभी मसाले डाल लिए हैं। अब आपको इन सभी मसालों को इस अचार में अच्छे से मिक्स कर लेना है। करोंदे के साथ इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है।
सभी मसालों को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। जो हमने गरम करके रखा हुआ था ऑयल, वो ठंडा हो गया है। ठंडा करने के बाद ही आपको इसमें ऐड करना है। वो ऑयल आपको ऐड कर लेना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए कुछ इस तरह का ये अचार बन करके तैयार हो गया है। अब आप इस अचार को दो से तीन दिन के लिए धूप दिखा दीजिएगा। उसके बाद आपका ये अचार खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। जैसे जैसे ये अचार पुराना होता जाएगा, इस अचार का टेस्ट जो है वो और भी बढ़ता जाएगा। एकदम तीखा चटपटा अचार बन करके तैयार होगा, जो आप सभी को बहुत पसंद आएगा। आप इसे पूरी पराठे रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। सब्जी के साथ ये बहुत अच्छा लगता है। साइड में जब खट्टा चटपटा अचार मिल जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। मैंने एक साथ में पूरा ऑयल नहीं डाला था, थोड़ा ऑयल डाला था, लगभग आधा ऑयल डाला था। आधा ऑयल जब आप इस अचार को जार में ट्रांसफ़र करें, स्टोर करके रखें, तब ऊपर से डाल दें। आप इस अचार को तेल में डिप करके रखेंगे तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ध्यान रखना होगा आपको कुछ बातों का, जैसे साफ़ बर्तन का यूज़ करना होगा अचार को निकालने के लिए, जिससे आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आई होप आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप इस तरह की नई नई रेसिपीज़ देख सकें। तो चलिए दोस्तों, आप इस अचार का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।